Welcome to another video on the channel Exploring Literature with Emmi. Today is the seventh lecture of linguistics and I will be discussing language universals in this video. So let's get started. सबसे पहले हम देखेंगे कि language universals होते क्या हैं। language universals बेसिकली क्या होते हैं कि जो भी लिंग्विस्टिक थ्योरीज हैं वो एक एम के मुताबिक चल रही हैं और उनका एम क्या है कि वो ये बात मालूम कर सकें कि what is common among all the languages found in this world, उनमें कॉमन फीचर्स क्या हैं वो उनको पिन डाउन कर सकें। ठीक है, अब इसकी एग्जांपल हम क्या देखते हैं कि तमाम लैंग्वेजेस में जो है डिस्टिंक्शन पाई जाती है बिटवीन वाउल्स एंड कॉन्सोनेंट्स। उसके अलावा एक और एग्जांपल है कि तमाम लैंग्वेजेस में डिस्टिंक्शन मौजूद होती है between, uh, you know, uh, front and back vowels. ठीक है, अब उसके अलावा अगर हम ग्रामर के लिहाज से देखें तो तमाम जो लैंग्वेजेस हैं उनमें प्रोनाउंस जो हैं वो मौजूद होते हैं। उसके अलावा एक डिस्टिंक्शन मौजूद होती है या तमाम जो लैंग्वेजेस हैं, मोस्टली जो लैंग्वेजेस हैं वो जो है डिस्टिंग्विश करती हैं, अ, ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट के दरमियान। They can distinguish between object and subject. उसके अलावा मोस्टली लैंग्वेजेस जो हैं वो डिस्टिंग्विश कर सकती हैं नाउन्स और वर्ब्स के दरमियान, और मोस्टली लैंग्वेजेस में जो है नाउन्स और वर्ब्स जो हैं वो मौजूद होते हैं। अच्छा, अगर अब हम आए kinds of, you know, uh, in universals की तरफ, काइंड्स ऑफ universals में सबसे पहले हमारे पास आते हैं एब्सोल्यूट universals और फिर हमारे पास आते हैं स्टैटिस्टिकल universals. एब्सोल्यूट universals ऐसे, uh, uh, universals होते हैं जिनमें ये प्रॉपर, वो प्रॉपर्टीज़ शामिल हैं जो कि तमाम लैंग्वेजेस में जो है वो मौजूद हैं, और स्टैटिस्टिकल universals ऐसे universals हैं जो कि ऐसी प्रॉपर्टीज़ को रेफ़र करते हैं या ऐसे डोमिनेंट फीचर्स को रेफ़र करते हैं जो कि, अ, कुछ ही लैंग्वेजेस में जो है मौजूद हैं and they are not found, uh, in all the languages all over the world. ठीक है, जितनी भी लैंग्वेजेस दुनिया में मौजूद हैं उन सब में जो है स्टैटिस्टिकल universals मौजूद नहीं होते, लेकिन इम्प्लीकेशनल universals वो प्रॉपर्टीज़ हैं जो तमाम लैंग्वेजेस में जो है वो मौजूद होते हैं। अब हमें समझ के आया कि स्टैटिस्टिकल universals जो हैं they are not true for all of the languages. ठीक है, अगर अब हम इसकी एग्जांपल देखें तो क्या है कि all languages have consonants and vowels, तो ये हमारे पास क्या हो गया, एब्सोल्यूट यूनिवर्सल। उसके अलावा अगर हम इसकी एग्जांपल देखें तो all languages have distinction between nouns and verbs. ठीक है, उसके अलावा जो थर्ड एग्जांपल मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ एब्सोल्यूट universals की, वो ये है कि all languages have way to form question sentences. ठीक है, तो अब हमें क्या समझ आया कि एब्सोल्यूट यूनिवर्सल जो है वो they are true for all the languages in all times. ठीक है, उन लैंग्वेजेस के लिए भी जो कि जिनका कोई रिटर्न रिकॉर्ड जो है वो हमारे पास मौजूद नहीं है, कोई रिटर्न रिकॉर्ड जो है उनका अवेलेबल नहीं है, और इवन उन लैंग्वेजेस के लिए भी जो कि एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं अब, यानी जो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी हैं और उनके उन लैंग्वेजेस का कोई भी डॉक्यूमेंट भी हमारे पास मौजूद नहीं है। तो ये जो universals हैं, यानी कि एब्सोल्यूट universals जो हैं, ये उन लैंग्वेजेस के लिए भी ट्रू हैं। They are potentially true for all of the languages in this world ठीक है? अब नेक्स्ट अगर हम स्टैटिस्टिकल universals की तरफ देखें तो वो मैंने आपको पहले बताया कि वो डोमिनेंट फीचर्स हैं और वो कुछ ही जो लैंग्वेजेस हैं उनमें मौजूद होते हैं। They are not potentially true for all of the languages उनमें एक्सेप्शन जो है वो मौजूद होती हैं, ठीक है? और अब क्या है कि ये जो है ये कुछ इम्पॉर्टेंट यानी कुछ एसेंशियल जो ह्यूमन लैंग्वेजेस की फ़ीचर्स हैं उनको जो है वो प्रेजेंट करते हैं। यानी सारी लैंग्वेजेस के लिए ट्रू नहीं है, लेकिन जिन लैंग्वेजेस के लिए ट्रू है उनके भी एसेंशियल फीचर्स को जो है स्टैटिस्टिकल universals जो है वो हमारे सामने प्रेजेंट करते हैं। अब इसकी अगर मैं आपके साथ एग्जांपल शेयर करूं तो स्टैटिस्टिकल universals की एग्जांपल में हम सबसे पहले देखते हैं कि जो कुछ लैंग्वेजेस हैं यानी मोस्ट लैंग्वेजेस जो हैं उनके अंदर हमें वाउल आए नज़र आता है। इसकी एग्जांपल ये है कि इंग्लिश language में एक वर्ड है फीट, ठीक है। उसके अलावा मोस्ट लैंग्वेजेस जो हैं उनके पास एडजेक्टिव्स भी मौजूद होते हैं, ठीक है। और लैंग्वेजेस जो हैं उनमें एक चीज़ होती है rising intonation to signal yes और नो, वो भी कुछ लैंग्वेजेस में, मोस्ट लैंग्वेजेस में जो है वो मौजूद होता है, सब लैंग्वेजेस में मौजूद नहीं होता। नेक्स्ट हमारे पास आते हैं implicational versus non implicational universals. अब इम्प्लीकेशनल universals जो हैं वो बेसिकली क्या है उसको हम देखते हैं। इम्प्लीकेशनल universals जो हैं वो ये स्टेट करते हैं कि if a language has property A then it will be having the property B, लेकिन इसको हम वाइस वर्सा नहीं कर सकते, it can't be reverse. For example अगर एक प्रॉपर्टी ए है कि एक language के अंदर हमारे पास जो है वो वॉइस्ड फ्रिकेटिव्स मौजूद हैं जिसमें वी और जी मौजूद हैं, तो फिर हमारे पास अनवॉइस्ड फ्रिकेटिव्स एफ और एस भी मौजूद होंगे। यानी प्रॉपर्टी ए क्या है हमारे पास वॉइस्ड फ्रिकेटिव्स जो कि वी और जी हैं, ठीक है, और अनवॉइस्ड फ्रिकेटिव्स यानी कि प्रॉपर्टी बी क्या है एफ एंड एस। तो ये दोनों अगर ए मौजूद है तो बी भी मौजूद होगा, लेकिन अगर बी मौजूद है तो ए का मौजूद होना ज़रूरी नहीं है, इसको हम वाइस वर्सा नहीं कर सकते। अगर हमने ये चीज़ देखनी है कि ए मौजूद हो और बी भी मौजूद हो और बी मौजूद हो तो ए नहीं हो, तो हमें एक और चीज़ भी देखनी होगी कि कुछ लैंग्वेजेस ऐसी भी हों जिनमें जो है ना प्रॉपर्टी ए मौजूद हो और ना प्रॉपर्टी बी मौजूद हो, ठीक है।
ठीक है, अब इसमें क्या है कि some languages lack both voiced and unvoiced fricatives ठीक है, कुछ लैंग्वेजेस जो हैं जिनमें वॉइस्ड फ्रिकेटिव्स मौजूद हैं, कुछ जो हैं उनमें अगर वॉइस्ड मौजूद हैं तो अनवॉइस्ड भी मौजूद होंगे, अगर अनवॉइस्ड मौजूद हैं तो ज़रूरी नहीं है कि वॉइस्ड भी हों। ठीक है, और कुछ लैंग्वेजेस फिर ऐसी हैं जिनमें ना प्रॉपर्टी ए है ना प्रॉपर्टी बी है, यानी जिनमें ना वॉइस्ड फ्रिकेटिव्स हैं और ना ही अनवॉइस्ड फ्रिकेटिव्स हैं। ठीक है, अब अब हम एक और एग्जांपल इसके देखें कि जो कि हमने देखा था नॉन इम्प्लीकेशनल यूनिवर्सल, अगर हम उसकी बात करें तो कुछ प्रॉपर्टीज़ ह्यूमन language की ऐसी होती हैं जिनको अपनी एग्जिस्टेंस के लिए किसी भी दूसरी प्रॉपर्टी के रेफरेंस की ज़रूरत नहीं होती and they can exist all alone. ठीक है, अब अगर हम ये देखें कि तमाम लैंग्वेजेस के अंदर ओरल वाउल्स जो हैं वो मौजूद हैं, लेकिन उनको किसी और आइटम की जो है अपने रेफरेंस के लिए या अपनी एग्जिस्टेंस के लिए ज़रूरत नहीं है, तो उनको हम क्या कहेंगे, नॉन इम्प्लीकेशनल universals. नेक्स्ट हमारे पास आते हैं फॉर्मल और सब्सटीट्यूटिव universals. फॉर्मल universals वो होते हैं जो कि बेस्ड कर रही होती हैं स्टेटमेंट रूल्स ऑफ ग्रामर पर, फॉर्म्स ऑफ ग्रामर और रूल्स ऑफ ग्रामर्स पर। ठीक है, अगर अब हम ये देखें कि ये जो है ये बेसिकली डिस्टिंग्विश करती हैं कुछ लैंग्वेजेस के दरमियान जो कि पॉसिबल और इम्पॉसिबल प्रॉपर्टीज़ हैं रूल्स ऑफ ग्रामर की, उनमें जो है ये डिफरेंस जो है वो करती हैं। फिर अगर हम फॉर्मल क्लेम करें कि no language can have a formal rule that operates by giving a left right inventions तो ऑफ स्ट्रिंग, तो ये भी हमारे पास क्या है, फॉर्मल यूनिवर्सल <clears throat> में आएगा। अब सब्सटीट्यूटिव universals क्या होते हैं, वो ऐसी कैटेगरीज हैं ह्यूमन language की जिसमें out of which universal in language are based, ठीक है, यानी थ्योराइज्ड होते हैं। ठीक है, उसकी बेसिस पर हम जो है language universals को जो है उनकी एक थ्योराइज करते हैं, उनकी हम थ्योरीज जो है वो बनाते हैं। अगर इसकी हम एग्जांपल देखें तो सिंटैक्स में जो है, सिंटैक्स में क्या होता है कि सिंटैक्स में हम इंक्लूड करते हैं कुछ इस तरह की कैटेगरीज जैसे कि नाउन्स, वर्ब्स, ठीक है, फ्रेज, नाउन फ्रेज, ठीक है, सब्जेक्ट, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, ठीक है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, वर्ब वगैरह, वर्ब फ्रेज वगैरह। ठीक है, फोनोलॉजी के अंदर जो है क्लियर एग्जांपल है हमारे पास सब्सटीट्यूटिव universals की, जो कि डिस्टिंक्टिव फीचर है फोनोलॉजी का। ठीक है, तो this was all about the language universals. Like and share the video and don't forget to subscribe the channel.